Hello my dear lovely parents तो ये मैंने आपसे सवाल पूछा है, क्या आप जानते हैं कि आपके मन, बच्चे का मनोविकास कहाँ से, कैसे, कब शुरू होता है? नहीं जानते ना? तो इस वीडियो में मैं आपको ये सारी चीज़ें डिटेल में बताने वाली हूँ। तो इस वीडियो में एंड तक आप बहुत ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आपको बहुत सारी चीज़ें काम में आने वाली हैं। और अब बच्चे के साथ किस तरह से उसके मनोविज्ञान को समझना है, मनोविकास को उसको करना है, उसकी मेंटालिटी, उसकी मानसिकता को समझ के कैसे आगे लेके जाना है। तो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, जिससे कि आपको रेगुलर अपडेट मिलते रहें। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, नहीं अच्छा लगे तो डिसलाइक कर देना, जिससे मैं और इम्प्रूव करूँगी। सो हेलो लवली पेरेंट्स, मेरा नाम Poonam Mehra है और आपके अपने खुद का चैनल है ये letstalkparenting, इसमें आपका मैं स्वागत करती हूँ। तो आज जो हम ये आ, हम सब बोलते रहते बाहर अंदर, टीचर्स पेरेंट्स सब, कि बच्चा ऐसा कर रहा है, बच्चा वैसा कर रहा है, बच्चे की गलती है, बच्चे का दोष है, वो नहीं करना चाहता है, वगैरह वगैरह बहुत सारी बातें। बट समझना ये ज़रूरी है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। तो जब हम बेसिक से समझेंगे ना, नींव से समझेंगे, तब इमारत मजबूत कर पाएंगे। हमें नींव ही पता नहीं है, वही हिली हुई है सारी, तो इमारत कैसे खड़ी होगी? शानदार इमारत कैसे खड़ी होगी? खड़ी तो हो जाएगी, लेकिन शानदार इमारत कैसे खड़ी होगी? हमें शानदार करने के पीछे हम लगे हुए हैं, तन मन धन से लगे हुए हैं बच्चे की ज़िंदगी को सक्सेस खुशहाल बनाने के लिए। तो क्यों ना हम राइट वे में जाएं। हम सब तन मन धन से कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो गड़बड़ी हो रही है। वो गड़बड़ी बेसिक पे जाना पड़ेगा, बेसिक समझना पड़ेगा। तो वहाँ से जब हम वेज एंड स्ट्रैटेजीज करेक्ट हम फॉलो करने लगेंगे ना, जो जहाँ हमारी गलती हो रही है वहाँ सुधार करने लगेंगे ना, ये तो ये तन मन धन जो हम लगा रहे हैं ना, इसके रिजल्ट्स बहुत वंडरफुल आने लगेंगे। तो बच्चे का मनोविकास शुरू होता है जब दो लोग, आप और आपके पति हैं, आपकी पत्नी है, जब दो लोग आपस में ये निर्णय लेते हैं कि अब हमें साथ में ज़िंदगी गुजारनी है, जन्म जन्मांतर तक साथ रहना है, और तभी से वो जो भावनाएं उत्पन्न होती हैं, वहीं से एक आत्मा वो हमारे नो कांटेक्ट में आने लगती है। वो कांटेक्ट में आने लगती है। तो जब हम डिसीजन लेते हैं, अपनी फैमिली को बढ़ाने का निर्णय लेते हैं, तो वो आत्मा अंदर आती है हमारे माँ के अंदर, और वो आत्मा का जो है वो फिजिकल फॉर्मेशन होने लगता है, एक विकास मनुष्य के रूप में उसका होने लगता है, राइट। और फिर जब फिजिकली बच्चा जब इस दुनिया में आता है, तब हम समझते हैं कि अब वो छोटा है, उसको क्या समझ आता है, लेकिन उसका मनोविकास, उसका मानसिक विकास, मन का विकास, माइंड डेवलपमेंट तो उसका वहीं से शुरू हो चुका है।
जब आपने निर्णय लिया था साथ ज़िंदगी बिताने का, परिवार निर्माण करने का, राइट, वहाँ से शुरू हो चुका है। तो अब जब नौ महीने आपने उसको पेट में रखा है, आज गर्भ संस्कार की शिक्षाएँ भी बहुत हो रही हैं, तो उस पेट में आपने रखा है तो उसका डेवलपमेंट हो रहा है। अब कैसे हो रहा है ये समझना बहुत ज़रूरी है। हमारे अंदर, हमारे अंदर हम कैसे हैं, हम जैसे दिखते हैं बाहर से शरीर, वैसे एक्चुअल नहीं होते। हम कौन हैं, हम कैसे हैं, जो हमारी सोच है, राइट। तो हमारे अंदर जो भाव होते हैं, जिनको कि <clears throat> सोच बोलते हैं, थॉट्स हैं, इमोशंस हैं, हमारे भाव, हमारी फीलिंग्स हैं, हमारे भाव, और ये भाव जो फीलिंग्स हैं ये हमें क्रिएट करते हैं। अब वो फीलिंग्स हमारे अंदर you know चिढ़न की है, गुस्से की है, नफरत की है, जलन की है, शंकाओं की है, डाउट्स, राइट, फियर, डर की है। तो वो जो हमारी भावनाएँ हैं, हमारी फीलिंग्स हैं, हमारे इमोशंस में कन्वर्ट होते हैं और वो हमारे चारों तरफ एक घेरा बनाते हैं जिसको ऑरा कहते हैं, राइट। और हमारे अंदर ये भी भावनाएँ एट द सेम टाइम है, कौन सी? लव, प्यार, कंपैशन, सद्भावना, you know surrender करने की भावना, और हमारे अंदर you know wisdom, ज्ञान, मोहब्बत, you know दूसरे के लिए you know selfless तरह से काम करना, ये भी भावनाएँ हमारी हैं। लेकिन जब हम इनको तराजू में तोलें, ये भी भावनाएँ हमारे चारों तरफ एक घेरा बनाती हैं, ऑरा बनाती हैं। लेकिन जब आप तराजू में इनको तोलोगे ना, तो जो भावनाएँ कंपैशन, करेज, हिम्मत, love, affection, you know selflessness, ये भावनाएँ हैं ना, इसका पलड़ा बहुत हल्का हो जाता है, बहुत हल्का हो जाता है। भारी किसका पलड़ा होता है? डर, घृणा, jealousy, comparison, criticism, doubts, fear, ये सब का पलड़ा बहुत भारी होता है। और ज़्यादातर लोग को का पलड़ा भारी होता है। इसलिए आप वैसे ही लोग, क्योंकि आपका पलड़ा जिस चीज़ का भारी है ना, तो आप वैसे ही लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, उनके कांटेक्ट में आते हैं, तो आपका सर्कल, आपका ऑरा वैसा बन जाता है, राइट। किसी किसी को देख के लगता है अरे वाह कितना अच्छा लगता है मिलके देख के, भले हम बहुत क्लोज नहीं हो लेकिन फिर भी बहुत अच्छा लगता है किसी को देख कर कि हाँ दिल खुश हो गया, इनको देखते ही दिल खुश हो जाता है। उन्होंने अपना ऑरा क्रिएट किया है, खुशहाली वाला, पीस वाला, शांति वाला, हैप्पीनेस वाला, you know वो ज़्यादा समय उन्हीं भावों में जीते हैं। फेथ, पूरा डिटर्मिनेशन, लगन, परसिवियरेंस में जीते हैं वो लोग। उन्होंने आदत डाली है दो चीज़ें होती हैं, एक तो बच्चा उस भावनाओं के साथ पैदा होता है जैसी माँ की होती है पेट में। अब पेट में जब बच्चा है तो माँ की भावनाएँ कैसी होती हैं, खुद कुछ अंदर से भावनाएँ आती हैं और कुछ हम एनवायरनमेंट से भी लेते हैं, राइट। तो बच्चा अंदर वो सीख रहा है, तो अंदर से तो वो उसकी भावनाएँ अभी वो एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा है, वो सीखता जा रहा है। और जब वो बाहर आता है ना तो उसके लिए भी माँ ही होती है, माँ से नाड़ी का संबंध होता है और वो माँ के साथ ही बहुत अटैच रहता है। कब तक? पहले सात सालों तक बहुत ज़्यादा, राइट। क्योंकि वो माँ को, भले बच्चा आपका अभी ज़ीरो इयर्स का है, आ चुका है बाहर इस ब्रह्मांड में, लेकिन उसका रिकॉर्डिंग सिस्टम बहुत सुपर फास्ट ऑन है। वो कुछ बोल नहीं रहा है, शायद वो आपकी तरफ देख भी नहीं रहा है, लेकिन वो रिकॉर्ड सब कर रहा है आपकी एक एक एक्शंस, एक एक शब्द, रिकॉर्डिंग सिस्टम उसका ऑन है, राइट। तो जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है, जब आप देखेंगे छः महीने का, साल का, जब उसको थोड़ा थोड़ा समझ आने लगता है तो हर चीज़ में माँ का अप्रूवल लेता है। कोई भी चीज़ उसको दो, माँ की तरफ देखेगा, मैं ये कर लूँ, फिर पापा की तरफ नहीं देखेगा इतना, लेकिन माँ की तरफ वो ज़रूर देखेगा, अप्रूवल लेगा, कि परमिशन के बिना वो नहीं करेगा। ये ज़ीरो टू सेवन ईयर्स में उसका मदरबोर्ड क्रिएट होता है अंदर। मदरबोर्ड क्यों बोलते हैं? क्योंकि मदर को ऑब्जर्व कर करके कर करके उसका क्रिएट हो रहा है। तो मदर के एक्शंस को जो, और फादर का भी इन्वॉल्वमेंट है, फादर के भी और भी घर में लोग मेंबर्स हैं तो उनके भी, लेकिन सबसे ज़्यादा मदर के, ये बात ध्यान रखिएगा। माँ का नाड़ी का संबंध होता है। तो वो सब रिकॉर्डिंग सिस्टम उसका ऑन है, वो रिकॉर्ड करता जा रहा है चीज़ें। अब सात साल के बाद वो दूसरे फेज़ में एंटर होता है। जब वो दूसरे फेज़ में एंटर होता है तो उसके अपने कुछ नो ऑब्जर्वेशन से अपने थॉट्स और अपने डिसीजंस मेकिंग में थोड़ा थोड़ा जाने लगता है, राइट, कुछ एनालिसिस में जाने लगता है, तो उसका बिहेवियर थोड़ा चेंज होने लगता है। जब अगले सात साल के चरण जो होते हैं, zero to seven, then seven to thirteen, fourteen, उसमें आप काफ़ी बिहेवियरल चेंजेस देखेंगे, राइट। फिर भी वो आपके कुछ हद तक कंट्रोल में रहेगा बच्चा, लेकिन जैसे वो ग्यारह बारह साल की दहलीज क्रॉस करके, कहते हैं ना टीनेज में एंटर होने लगता है ना, वैसे आप ड्रास्टिक चेंजेस देखते हैं, राइट। तो वो ओवरनाइट नहीं हुए हैं चेंजेस, वो सडन चेंजेस नहीं हुए हैं, वो तब से फॉर्मेशन आता जा रहा है, आता जा रहा है, आता जा रहा है, क्योंकि आपका बिहेवियर उसके साथ चेंज होता जा रहा है, होता जा रहा है, होता जा रहा है। आपकी फीलिंग्स, आपके थॉट्स, आपके वर्ड्स, आपके इमोशंस, आपके एक्शंस, वो सब चेंज होते जा रहे हैं। आपका कैसे चेंज हो रहा है? आप भी माँ देखो एकदम नई हो, बच्चा अगर ज़ीरो साल का है तो आप भी ज़ीरो साल की माँ हो, तो आप एनवायरनमेंट से बहुत कुछ कैच कर रहे हो, और वो एनवायरनमेंट से जो कैच कर रहे हो ना, क्योंकि आपने कभी सीखा नहीं है तो उसको ही सही मान के चलने लगते हो। चाहे वो स्कूल में टीचर आपको बोल रही हो आपका बच्चा ये नहीं करता, वो नहीं करता, ये नहीं आता, वो नहीं आता, या घर में लोग बोल रहे हो कि अरे भाई बच्चे को ऐसे थोड़ी किया जाता है, वैसे थोड़ी किया जाता है, तुझे कुछ आता नहीं है, तो आपके जो फीलिंग्स और इमोशंस हैं वो तो regular non stop constant convey होते जा रहे हैं बच्चे में, जाते जा रहे जाते जा रहे जाते जा रहे जाते जा रहे, और उसका मदर बोर्ड क्रिएट फॉर्मेशन होता जा रहा है, होता जा रहा है, होता जा रहा है, ब्लू प्रिंट।
तो उसको चेंज करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो जब तक बच्चा खुद को इंडिपेंडेंट महसूस नहीं करता है तब तक वो रिएक्शंस नहीं देता है, और जब तक थोड़ा इंडिपेंडेंट महसूस करने लगता है तो वो रिएक्शंस देने लगता है, बोलने लगता है, जवाब देने लगता है। उसको हम बैक आंसर कहते हैं। क्योंकि आपका बच्चा तो वो बाद में है ना, पहले तो वो एक इंसान है, एक आत्मा आई है, आत्मा ने शरीर का रूप धारण किया है और वो इस धरती पर आया, तो वो आपका बच्चा बाद में, पहले इंसान है। तो सबसे पहले उसको उस तरह से टैकल करना आपको सीखना पड़ेगा। उसको आपको एज एन इंडिविजुअल देखना पड़ेगा रिस्पेक्टफुली। आप सिंपल सी बात मैं बता रही हूँ, जिस तरह से आप चाहते हैं आपके साथ कोई बिहेवियर करे, रिस्पेक्ट दे, इज्जत से बात करे, धीरे से बात करे, समझा के बात करे, उसी तरह से एग्जैक्टली हमेशा, नॉट एक या दो बार, हमेशा आपको बच्चे से वैसे बात करनी है। इसका ये मतलब नहीं कि आप कभी डांटेंगे नहीं या आप कभी ऊंची आवाज़ में बात नहीं करेंगे, लेकिन आप भले डांटें, ऊंची आवाज़ में बात करें, हो सकता है कभी हाथ उठाना पड़ जाए, लेकिन वो भी आउट ऑफ रिस्पेक्ट होना चाहिए। बच्चे को इंसल्टिंग नहीं लगना चाहिए, क्योंकि कोई भी इंसल्ट पसंद नहीं करता है, बर्दाश्त नहीं करता है। वो अपनी इज्जत के लिए कुछ भी कर जाएगा इंसान, इंसान का स्वभाव ऐसा होता है, right? That's what universe has made. तो ये जो साइंस है ना, साइंस जो कहती है विज्ञान, विज्ञान, इसको रिसर्च करना आप, तो वो ज्ञान जो ऑलरेडी चीज़ें एग्जिस्टिंग है यूनिवर्स में, उसी को खोजती है। तो आप अगर ये बेसिक जो ऑलरेडी यूनिवर्सल लॉ है उसको समझ के उस पर काम करेंगे तो आपका बच्चा परफॉर्म नहीं करे हंड्रेड एंड टेन परसेंट, ऐसा हो ही नहीं सकता है। भले बच्चे को पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, वो पढ़ना नहीं चाह रहा है, क्यों? क्योंकि उसको रिस्पेक्टफुली, जॉयफुली नहीं पढ़ाया जा रहा है, उसको प्रेशराइज करके, उसकी इंसल्ट कर करके रोज़ उसको पढ़ने को कहा जा रहा है। कैसे लगेगा उसका मन? आप होंगे उसकी जगह आपका लगेगा, मैं होंगी तो मेरा तो बिल्कुल भी नहीं लगेगा, किसी का नहीं लगेगा। सो, बच्चे का Mental Development वहाँ से शुरू होता है। इसलिए आपको कोई बात नहीं, अगर आपका बच्चा जिस भी एज ग्रुप में आज है, अडल्टहुड में है तो भी मैं बोलती हूँ आप अपना बिहेवियर चेंज करिए उसके प्रति। सिंपल सी बात काम करना है, रिस्पेक्टफुल बिहेवियर करिए उसके लिए। अगर वो कुछ गलत सलत ऊट पटांग बोल भी रहा है तो आपको उस लेवल पे जाके नहीं करना है, आपको शांत रहना है, समझना है और आपको जल्द ही वक्त का इंतजार करके मौका दे के बात कर लेनी चाहिए। किस लेवल पे बात करनी है, किस तरह से बात करनी है, वो आपको उस बंदे का, बच्चे का लेवल देखना पड़ेगा, right? So parenting is not a joke. Parenting is the most complex task, most noble task, and the most responsible job, ये करना पड़ेगा। तो अगर हम ये थोड़े थोड़े छोटे छोटे चेंजेस खुद में कर लेंगे ना, तो जो हमारा बिग ड्रीम है, जिसके पीछे हम ज़िंदगी के बीस से पच्चीस साल लगा रहे हैं, टाइम, मनी, एफर्ट सब लगा रहे हैं, वो बहुत खूबसूरती से साकार होता नजर आएगा। बहुत ब्यूटीफुल पेड़ बन के, अच्छा सड़ा पेड़ बन के खड़ा नहीं होगा, वो हरा भरा पेड़, इतने फल लटकेंगे, जितने फल लटकेंगे उतनी डालियाँ झुकी होंगी। राइट? तो अगर आपको वीडियो ना पसंद आया हो तो डिसलाइक कर दीजिए, पसंद आया है तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई क्वेश्चन है तो कमेंट्स में डाल दीजिए। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में है, आप व्हाट्सएप पे कनेक्ट कर लीजिए। मैं, मेरे से आपको बात करनी है तो कनेक्ट करके आप कॉल बुक कर लीजिए। I am always available to help you all. Thank you so much for watching. Take care, be safe. हम फिर जल्दी वीडियो में मिलेंगे। Thank you, bye, take care.